नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel PC Beniwal में। दोस्तों, आज हम विस्तृत रूप से चर्चा करने वाले हैं CTET केंद्रीय अध्यापक पात्रता परीक्षा। इसके बारे में आपके सभी जो भी सवाल हैं उन सभी सवालों के जवाब आपको एक ही वीडियो में मिलने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी आज की ये वीडियो। सबसे पहले मैं बात करूं तो CTET क्या है। CTET जिसे Central teacher eligibility test यानी केंद्रीय अध्यापक पात्रता परीक्षा के नाम से भी जाना जाता है। ये जो परीक्षा है प्रतिवर्ष सीबीएसई यानी कि सीबीएसई बोर्ड आयोजित करवाता है। सीबीएसई बोर्ड के द्वारा ये पेपर कंडक्ट करवाया जाता है। ये जो परीक्षा है ये नेशनल लेवल का एग्ज़ाम है और साल में दो बार आयोजित की जाती है ये परीक्षा। जी हाँ, ये साल में दो बार परीक्षा आयोजित की जाती है। एक तो जुलाई माह में इसका पेपर होता है, एक दिसंबर माह में। जब भी आपके पास समय हो आप ये पेपर दे सकते हैं। हालांकि अभी कुछ समय से कोविड के कारण ये पेपर आगे पीछे हुआ है, लेकिन सामान्यतः जुलाई और सितंबर में ये पेपर आयोजित किए जाते हैं। क्लास फर्स्ट लेके एट तक एट तक के स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए आपको CTET पेपर जो है, CTET exam क्वालिफाई करना ज़रूरी है। ये बात आप ध्यान में रखिएगा। जिसे अपने सामान्यतः जो अपने प्राइमरी लेवल और जो अपर प्राइमरी है उनके स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए आपको CTET क्लियर होना ज़रूरी है। आगे बढ़ें तो CTET के हैं जो वो CTET के अंतर्गत दो पेपर होते हैं, एक तो पेपर फर्स्ट और एक पेपर सेकंड। पेपर फर्स्ट को हम लेवल फर्स्ट के नाम से भी जानते हैं और पेपर सेकंड को हम जो है वो लेवल सेकंड के नाम से भी जानते हैं। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो जो पेपर फर्स्ट है यहाँ पर आप फर्स्ट से लेके जो फिफ्थ तक के स्टूडेंट्स हैं उनको पढ़ाने के लिए एलिजिबल होते हैं अगर आपका पेपर फर्स्ट क्लियर है। और यदि आपका यहाँ पर पेपर सेकंड क्लियर है तो आप यहाँ पर सिक्स से लेके एट तक के स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए एलिजिबल होते हैं। अब आपको ये डिसाइड करना है कि आपको पेपर फर्स्ट, अगर आप बीएसटीसी किए हो जैसे, तो आप पेपर फर्स्ट के लिए एलिजिबल हैं। लेकिन यदि आपने पेपर सेकंड किया है तो आप सिक्स से लेके एट तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए एलिजिबल हैं और आपको पेपर सेकंड करना है। लेकिन एक बात ये भी है कि यहाँ पर आप बोथ लेवल में अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपने इनके अलग अलग क्राइटेरिया दिए हैं, अगर आप बीएड किए हुए हैं तो आप पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों पेपर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब अगर अगर आगे मैं बात करूं तो पेपर फर्स्ट के लिए आपकी क्या क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, यानी पेपर फर्स्ट सबसे पहली बात तो कि फर्स्ट से लेके फिफ्थ क्लास तक के स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए आपको ये पेपर क्लियर करना ज़रूरी है। अब इसके लिए क्या क्या जो आवश्यक शर्तें हैं वो होना ज़रूरी है। जनरली आपको देखा जाता है कि ट्वेल्थ कम से कम फिफ्टी परसेंट के साथ में आपकी क्लियर होनी चाहिए।
Plus two year diploma in elementary education, यानी जिसे हम बीएसटीसी के नाम से बोलते हैं, वो आपकी क्लियर होनी चाहिए। Twelfth plus four year bachelor of elementary education का अगर आपके पास में सर्टिफिकेट डिप्लोमा है तो भी आप इसमें एलिजिबल हैं, या फिर आप ट्वेल्थ प्लस में two year diploma in education किए हुए हैं तो भी आप यहाँ पर क्या हैं, इसके लिए एलिजिबल हैं। चलिए अब हम नेक्स्ट स्लाइड की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो पेपर सेकंड सिक्स से लेके एट तक के जो स्टूडेंट्स हैं उनको पढ़ाने के लिए जो टीचर आप लगने वाले हैं, इसके लिए पेपर सेकंड यानी लेवल सेकंड के लिए जो एलिजिबिलिटी है वो है ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए, इसके साथ में two year diploma in elementary education आपके पास में होना चाहिए, या फिर bachelor degree with at least fifty percent marks plus में one year bachelor in education BEd, यानी आपके पास में बीएड होनी चाहिए। इसके बाद में आगे मैं बात करूं तो twelfth with at least fifty percent marks और four year bachelor in elementary education BElEd. तो ये आपके पास में जो है वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड के लिए। अब इससे आगे बढ़ करके अपने बात करते हैं तो एज लिमिट की बात कर लेता हूँ कि आपके पास में क्या-क्या एज लिमिट होनी चाहिए इसके लिए। तो मिनिमम एज यहाँ पे आपके पास में एटीन ईयर यानी कम से कम 18 साल के आप होने चाहिए इस पेपर में जो है क्वालिफाई करने के लिए जब आप फॉर्म भरें उसमें। अपर लिमिट यहाँ पर कुछ भी नहीं है, यानी जब तक आप इस एग्ज़ाम को देना चाहें तब तक आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, कोई मैक्सिमम की यहाँ पर वो बॉन्ड नहीं है। इसके बाद में आगे देखिए CTET नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स, यानी आप कितनी बार CTET क्वालिफाई करने के लिए अटेम्प्ट्स दे सकते हैं। तो यहाँ पर दिया गया है अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स, यानी आप कितनी भी बार भी इस परीक्षा को दे सकते हैं। A candidate who has qualified CTET can also appear again for improving score, यानी एक ऐसा कैंडिडेट जिन्होंने पहले CTET क्वालिफाई कर लिया है लेकिन वो अपने मार्क्स को बढ़ाने के लिए दोबारा CTET अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं अपने स्कोर को इम्प्रूव करने के लिए। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप CTET की तैयारी कर रहे हैं तो परीक्षा ऐप पर आपके लिए बेहतरीन सुविधा है, क्योंकि परीक्षा ऐप आपको मॉडल पेपर जो कि हाल ही में CTET का सिलेबस चेंज हुआ है उसके आधार पर प्रोवाइड करवाएगा। न्यू एग्जाम पैटर्न के ऊपर आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आज ही डाउनलोड कीजिए परीक्षा ऐप, और यदि आप परीक्षा ऐप डाउनलोड करते हैं तो आपको यहाँ पर सिर्फ तीन सौ रुपये में मॉडल पेपर मिलेंगे। लेकिन यदि आप मेरा यूजर कोड जो कि यहाँ पर है पी सी फिफ्टी इस्तेमाल करेंगे तो आपको यहाँ पर फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, यानी कि आपको सिर्फ और सिर्फ एक सौ पचास रुपये में टेस्ट सीरीज मिलेगी। और मैं दावा करता हूँ आप इस टेस्ट सीरीज को इस्तेमाल करके देखिए, आपको निश्चित तौर पर यहाँ पर सफलता मिलेगी, इसमें किसी भी प्रकार की संदेह नहीं है। तो आज ही डाउनलोड कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है परीक्षा ऐप का। चलिए अब आगे बढ़ें तो यहाँ पर एग्जाम पैटर्न की बात करें तो पेपर फर्स्ट, यहाँ पर एग्जाम पैटर्न जो पेपर फर्स्ट का है उसकी बात करें तो सबसे पहले तो आपको ढाई घंटे का समय दिया जाता है इस पेपर को करने के लिए।
सबसे पहले आपको क्वेश्चन यहाँ पर दिखते हैं सीडीपी के, ठीक है, जिसे अपने नॉर्मली जनरल वे में साइकोलॉजी भी बोल देते हैं। यहाँ पर थर्टी क्वेश्चन आपको मिलते हैं एमसीक्यू के, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं और थर्टी मार्क्स के होते हैं, यानी ईच क्वेश्चन वन मार्क्स। इसके बाद में आपको यहाँ पर एक फर्स्ट लैंग्वेज चूज करनी पड़ती है और एक लैंग्वेज सेकंड चूज करनी पड़ती है। ये लैंग्वेज कौन कौन सी है तो इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा डिटेल से। ट्वेंटी लैंग्वेज हैं जिनमें से आपको कोई भी दो लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। हर एक क्वेश्चन तीस नंबर का, तीस नंबर का यहाँ पर, यानी कि लैंग्वेज फर्स्ट और लैंग्वेज सेकंड के थर्टी थर्टी मार्क्स के आपके सामने क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद में फर्स्ट पेपर लेवल फर्स्ट के लिए मैथमेटिक्स आती है आपके पास में, थर्टी मार्क्स के थर्टी क्वेश्चन आपके सामने देखने को यहाँ पर मिलते हैं। इन्वायरमेंटल एजुकेशन का भी एक पोर्शन आता है जिसमें थर्टी क्वेश्चन होते हैं, थर्टी मार्क्स के होते हैं, ये भी लेवल फर्स्ट के लिए, ठीक है। इस प्रकार आपके पास में टोटल क्वेश्चन बन जाते हैं वन फिफ्टी और इनके मार्क्स भी होते हैं वन फिफ्टी। चलिए अब बढ़ते हैं एग्जाम पैटर्न पेपर सेकंड यानी लेवल टू के लिए। ट्वेंटी यहाँ पर भी आपको ढाई घंटे का समय मिलता है और जो आपके पास में साइकोलॉजी के क्वेश्चन है वो थर्टी क्वेश्चन मिलते हैं सीडीपी के और मार्क्स भी इनके थर्टी होते हैं। इससे आगे मैं बढ़ूँ तो लेवल फर्स्ट जो लैंग्वेज फर्स्ट और लैंग्वेज सेकंड ये मैं आपको बोल चुका हूँ, आगे डिस्कस करेंगे इसके बारे में अपने। और यहाँ पर मैथमेटिक्स एंड साइंस फोर, देखिए यहाँ पर आपके पास में दो आपको चूज़ करने पड़ते हैं, या तो आप सोशल स्टडी चूज़ करते हैं या फिर मैथ एंड साइंस चूज़ करते हैं, जैसे आपने रीट में भी किया होगा। तो इसी प्रकार से यदि आप मैथ एंड साइंस से है तो आपको सिक्सटी क्वेश्चन आपको मैथ या साइंस के देखने को, मैथ और साइंस के देखने को मिलते हैं, जिस प्रकार आपने रीट में भी देखा है सिक्सटी मार्क्स के होते हैं। और इसी प्रकार से सोशल साइंस यदि आपके पास में है या फिर सोशल स्टडी जिसे बोल देते हैं तो उसके भी सिक्सटी क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और ये भी सिक्सटी मार्क्स के होते हैं। इस प्रकार यदि आप मैथ और साइंस ले रहे हैं तो नीचे वाला आपका कॉलम किसी काम का नहीं है, और यदि आप सोशल स्टडी ले रहे हैं तो मैथ एंड साइंस के कॉलम को आप एक बार यहाँ पर इग्नोर कीजिएगा। इस प्रकार आपके क्वेश्चन वन फिफ्टी बन जाते हैं और जो टोटल मार्क्स हैं वो भी वन फिफ्टी का आपका लिए पेपर हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। तो जो ट्वेंटी लैंग्वेज की मैं बात कर रहा था, यही है आपके सामने जो डिस्प्ले पे लैंग्वेज है, इन लैंग्वेज में से आपको कोई भी टू लैंग्वेज सेलेक्ट करनी पड़ती है, language first and language second के रूप में। आप जो भी लैंग्वेज इनमें से चाहें वो सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे इंग्लिश हो गई, हिंदी हो गई, असमीज हो गई, बंगाली हो गई, गैरो हो गई, गुजराती, कन्नड़, खासी। यहाँ पर आपके लिए काफ़ी बेटर ऑप्शन रहते हैं। मोस्टली इंग्लिश, संस्कृत और हिंदी का ज़्यादा रहता है, तो आप वो लैंग्वेज फर्स्ट और सेकंड जिस प्रकार आपने रीट में सेलेक्ट किया है उसी प्रकार से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आगे बढ़ें तो पासिंग मार्क्स की बात करें तो जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पर 60 परसेंट पेपर में आपके लिए क्वालिफाई होना ज़रूरी है, ये एज ए सेंटर की जो गाइडलाइन है उनके अकॉर्डिंग। एस सी, एस टी और ओ बी सी कैंडिडेट्स की बात करें तो 55 परसेंट आपको यहाँ पर पेपर के कवर करने पड़ते हैं, तो आपको जो पेपर है CTET का सर्टिफिकेट है वो आपका क्वालिफाइड माना जाएगा।
लेकिन एक मैं आपको यहाँ पर कहना चाहूँगा, आप लोग 60% ही मान के चलिए सबके लिए, क्योंकि जिस प्रकार हाल फिलहाल डीएसएसबी की वैकेंसी आई तो अदर स्टेट्स को वहाँ पर 60% के साथ एलिजिबल किया गया, अन्यथा उनको वहाँ पर रिजर्वेशन नहीं देखने को मिला। तो ऐसे में आपको 60% कवर करना है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट्स हों, ये आप लोग ध्यान में रखिएगा। एग्जाम मोड बात कर दें कि एग्ज़ाम ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन, तो ये आपका टोटली एग्ज़ाम ऑनलाइन बेस्ड होना है। पहली बार पेपर ऑनलाइन कंडक्ट करवाया जाएगा इस बार दिसंबर 2021 में। तो कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्ज़ाम है, जिसे सीबीटी भी बोला जाता है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। तो एग्ज़ाम फ़ीस की बात कर लेते हैं। जो एग्ज़ाम फ़ीस मैं आप आपको बताने जा रहा हूँ वो एप्लीकेशन फ़ी दिसंबर 2021 के जो एग्ज़ाम फॉर्म है उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। इसमें भी चेंजेस आपको समय समय पर देखने को मिलते रहते हैं। तो चलिए मैं आपको बता दूँ कि कितनी आपकी एग्ज़ाम फ़ी रहने वाली है। तो यहाँ पर यदि कैटेगरी की बात करूँ तो यदि आप जनरल या ओबीसी से अप्लाई करते हैं तो लेवल फर्स्ट और सेकंड के लिए आपको केवल हज़ार रुपये पे करने पड़ेंगे। और यदि आप दोनों लेवल यानी लेवल फर्स्ट और सेकंड दोनों के लिए अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर आपको बारह सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। और इसी प्रकार से एस सी, एस टी या फिर या फिर डिफरेंट एबल्ड पर्सन के लिए यदि आप अप्लाई करते हैं तो आपको केवल या तो लेवल फर्स्ट या लेवल सेकंड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको पाँच सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। और यदि आप दोनों लेवल यानी लेवल फर्स्ट और सेकंड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको छः सौ रुपये यहाँ पर पे करने पड़ेंगे। तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। तो यहीं पर हमारी स्लाइड कंप्लीट हो जाती है, लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को एक और बात बता दूं, ये पेपर पहली बार होने जा रहा है सीबीटी बेस्ड, कंप्यूटर बेस्ड, इससे आपको बेनिफिट रहेगा। और इसके अलावा एक और जो आपको थोड़ा बहुत रहता है कन्फ्यूजन की क्वेश्चंस का, तो ये आप क्लियर कर लीजिएगा कि आपको 60% मान के चलना है एग्ज़ाम के, यानी कि 150 के 60% आपको क्लियर करना ज़रूरी है। क्योंकि यदि आप रिजर्वेशन के चक्कर में रहते हैं तो अदर स्टेट्स की जब वैकेंसी निकलती है उनमें आपको लॉस देखने को मिल जाता है, क्योंकि वहाँ पर आपको जनरल कैटेगरी में कंसिडर किया जाता है, जहाँ पर आपको लॉस हो जाता है। वीडियो कैसी लगी comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं इसी प्रकार की एक और जानकारी के साथ। यदि आपकी कोई क्वेश्चन है तो आप comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।